स्वास्थ और संदरि के वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बगल के बेल आइकल को प्लिक कर दिए ताकि हमारे आने वाले वीडियोस की अपडेट्स आपको मिलती रहे स्वास्ति और सौंदरिया आवला का पानी कैसे त्यार करना है इसके बारे में जाने के लिए बने इस वीडियो के साथ आवला का पानी बनाने के लिए एक वाल में पास से छे चम्मत सूखा आवला ले ले यहां आपको मार्केट में बड़े ही आसानी से मिल जाएगा इसके बार इसमें पानी डाल कर रात भर के लिए छोड़ दे अगली सुबह इस पानी को छान कर किसी कंटेनर में भर कर स्टोर कर ले अब यहां आवले का पानी उप्योग में लाने के लिए तैयार हो चुका है इसे आप फ्रिज में वनवी किली स्टोर कर सकते हैं आवले का पानी बालो में लगाने से पहले अपने बालो को अच्छे से कंगी कर ले कंगी करने से उलजेवे बाल सुलह जाएंगे जिससे आवला का पानी लगाने में सुबिधा होगी इसके बाल एक बॉल में थोड़ा आवले का पानी ले इसके बाल इसे कॉटन की सहता से बालो की जरू में अच्छे से अपलाई कर ले जब यह बालो में अच्छे से लग जाए तब अपने उंगलियों की सहायता से इसकेल्प की हलके हलके मसाज करें मसाज करने से इसकेल्प के बलड सर्कुलेशन में सुधार होता है दो घंटे बाद किसी माल्ड शंपू से बालो को धो ले वीक में दो से तीन बार इस प्रोसेस को करने से अच्छे रिजल्ट मिलेंगे आवले का पानी नियमित इस्तमाल करने से बालो में प्रकृतिक जमक आ जाती है आवले के पानी में विटामिन सी पाय जाता है जो बालो को घना करने में मदद करता है आवले का पानी बालों को संपूर्ण पोशन देता है इसके नियमित इस्तमाल से हेर फॉल की समस्या जड़ से खत्म हो जाती है आवले की पानी में विटामिन C और एंटी आक्सिडेंट प्रोचूर मात्रा में पाये जाता है जो बालों को रूखे वो बेजान होने से बचाता है नियमित आवले का पानी अपने बालों में लगाने से बालों का और समय पकना बंद हो जाता है साथी पके हुए बाल धीरे धीरे काले होने लगते हैं तो फिर आज आपने इस वीडियो में बालों में आवला का पानी लगाने के कुछ बहतर इन फायदों के बारे में जाना आशा है आपको हमारे यी वीडियो अवैशी ही पसंद आया होगा हमारे नए नए स्वास्ते और सौंदरे संबंधी जानकारियों को पानी के लिए हमारे चनल को सब्सक्राइब कर ले तता हमारी वीडियो पसंदाई हो तुछ से लाइए और शेर जरूर करे ताकि इसी तरह हम नए ने जानकारिया आप तक पहुचाते रहें धन्यवाद